और उससे पहले प्रातःकाल में साढ़े छः से लेकर साढ़े सात तक यहाँ अष्टाक्षरी महामंत्र का अनुष्ठान अपने भक्तगण और आचार्यगण सब मिलकर किए थे। यागशाला में आराधना के पश्चात सब लोगों को तीर्थ गोष्ठी सुसंपन्न करके अब आज प्रातःकाल से चलने वाले पारायण जो भी होते हैं उनका आरंभ मंत्र या श्लोक या सूत्र भगवान के श्री चरण में विनती करके और उन्हीं की कृपा, कृपा से पारायण अभी शुरू कर रहे हैं। और ऐसा ही दिव्य प्रबंध भी भगवान का सन्निधि में विनती करके पारायण प्रारंभ कर रहे हैं। यहाँ पर रहने वाले यागशालाओं में चारों ओर चार मंडप हैं, जो अपने सामने दाहिनी ओर यहाँ इस कोने में रहने वाले सारे कुंडों को एक मंडप के नाम से हम यहाँ पर संकेत, अ, किए थे और इसका नाम है भोग मंडप। और उस ओर उसके पीछे रहने वाले कोने में जितने भी कुंड हैं और उस मंडल का नाम, उस मंडप का नाम पुष्प मंडप बोलते हैं। और यहाँ भगवान के दाहिनी ओर पीछे रहने वाले कुंडों को जिस मंडप में हम देख रहे हैं उसका नाम है त्याग मंडप। और भगवान के दाहिनी ओर आगे रहने वाला जो मंडप है उसका नाम है ज्ञान मंडप। ये चार मंडप इसीलिए यहाँ पर नाम दिए हैं। भगवान एक-एक समय में एक-एक क्रम से रामानुजाचार्य स्वामी जी महाराज को एक-एक प्रकार की कृपा की। भोग मंडप श्रीरंगम, वहाँ पर एक प्रकार की कृपा, और पुष्प मंडप श्रीनिवास भगवान की सन्निधि तिरुमला क्षेत्र, वहाँ पर एक प्रकार की कृपा, और त्याग मंडप कांचीपुरम, वहाँ पर और एक प्रकार की कृपा, और ज्ञान मंडप जिसको तिरुनारायणपुरम बोलते हैं, मेलकोटई बोलते हैं, वहाँ और एक प्रकार की कृपा भगवान ने दिखाए थे। तो उसीलिए यहाँ चारों दिशाओं को रहने वाले उन कुंडों को एक एक मंडप का संकेत यहाँ पर दिए हैं। और क्या क्या कैसा वहाँ पर हुआ है इसके बारे में हम बाद में जानकारी लेंगे। अब आज का पारायण और हवन का कार्यक्रम भी उन यागशालाओं में आरंभ हुआ है। अब वहाँ पर हवन चल रहा है। यजमान के रूप में जो भी निश्चित हैं या यजमान के रूप में जो बैठना चाहते हैं, उन लोगों को उन कुंडों के सामने ही वहाँ पर बिठाकर संकल्प कहेंगे और उनको कंकण धारण भी कराएंगे। जो भी भक्तगण ऐसा कार्यक्रम में भाग लेना चाहते हैं वे वहाँ पर मंडप में जाकर अपने आचार्यों से संपर्क करें, तो उनको वहाँ पर करने वाला जो भी जो क्रियाकलाप होता है उसके बारे में जानकारी देंगे और उनको भी हवन में भाग लेने के लिए वे कुछ व्यवस्था करेंगे। बाकी जितने भी भक्तगण जो यहाँ पर होने वाला कार्यक्रम दर्शन करने के लिए इच्छुक हैं, वे यागशालाओं का परिक्रमा करते हुए वहाँ वहाँ पर चलने वाले कार्यक्रम को दर्शन कर सकते हैं। यागशाला के दाहिनी ओर रहने वाले पीछे जो मंडप, पुष्प मंडप जिसको हमने कहा, उसी मन, उस मंडप में अपने दिव्य साकेत क्षेत्र में यहाँ पर 108 दिव्य देशों के अंदर प्रतिष्ठापना करने के लिए जो मूर्तियाँ होती हैं, तो उन्हीं मूर्तियों की जो शांति कार्यक्रम, उसके लिए जो अनुष्ठान करना पड़ता है श्री पांचरात्रम आगम के अनुसार, वो संस्कार सब वहाँ पर आज प्रारंभ होंगे। जो उनको दर्शन करना चाहते हैं वो वहाँ भी उसका दर्शन कर सकेंगे। अब साढ़े नौ से जो सामने विद्यमान मंडप में, प्रवचन मंडप जिसको बोलते हैं, वहाँ पर आज लक्ष्मी नारायण अष्टोत्तर शत पूजा का कार्यक्रम वहाँ पर होगी। अब हम वहाँ पर चलेंगे और वहाँ जो भी पूजा में बैठने के लिए इच्छुक हैं उन सबको पूजा सामग्री दिया जाएगा और साथ ही साथ आराधना करने के लिए एक भगवान की मूर्ति भी उन लोगों को मिलेगी।
पूजा करने के विधि विधान क्या होता है उसके बारे में भी उन लोगों को जानकारी देते हुए वहाँ पर पूजा का कार्यक्रम अभी शुरू होने वाला है। सो जो वहाँ पर आ, पूजा में भाग लेने चाहते हैं वो वहाँ पर आकर कार्यक्रम में भाग लें। यहाँ भी यागशाला में हवन का कार्यक्रम होता है। कुंडों के साथ यजमानों को भी वो कार्यक्रम में बैठने के लिए व्यवस्था करेंगे और साथ ही साथ प्रवचन मंडप में प्रवचन और वहाँ पर पहले पूजा का कार्यक्रम से शुरू होगा। पूजा के पश्चात जो यहाँ पर पधारते हैं आचार्यगण या संतगण या महान कोई भी विद्वान ऐसे, उन महान संतों का प्रवचन वहाँ पर कुछ सांस्कृतिक कार्यक्रम के साथ ही साथ मिलकर वहाँ पर हम अनुभव करने के लिए मिलता है। तो भक्तगण जहाँ पर सुविधा मानते हैं और उसका अनुभव करने के लिए यहाँ पर व्यवस्था की गई है। आप सबको आज दूसरा दिन का कार्यक्रम में स्वागत समर्पण कर रहे हैं। और इस यागशाला के बाएं ओर वहाँ पर एक आ, लंबा मंडप भी बना हुआ है। जो प्रसाद स्वीकार करने के लिए इच्छुक हैं उन लोगों को वहाँ भी प्रसाद की व्यवस्था अच्छी तरह की गई है। वो वहाँ भी प्रसाद स्वीकार करते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक बार सारे चारों मंडपों का परिक्रमा करते हैं तो अंदर जो भी हमने स्वीकार करते हैं, जो खाते हैं, वो तो डाइजेस्ट हो जाएगा, क्योंकि ये करीब आ, चार किलोमीटर का दूर होता है पूरा एक परिक्रमा करेंगे तो। तो जब फिर परिश्रम होता है, अरे ये तो इतने परिक्रमा यहाँ पर एकदम लंबा लंबा रख दिया, क्या अपन तो थक जा रहे हैं, तो उसके लिए क्या करें? तो वहाँ जाएंगे, वहाँ प्रसाद की व्यवस्था भी है, तो प्रसाद स्वीकार करें, यहाँ परिक्रमा करें, मंत्रों का श्रवण करें। यागशालाओं के बीच में से जो होम का धुआं निकलता है, होम धूमा बोलते हैं, और उसको आस्वादन करना ही एक स्वस्थता के लिए सुंदर व्यवस्था है। याद रखना, धुआं से कुछ आंख जलते हैं, पानी भी निकलता है, परंतु ये दुख की बात नहीं है। अंदर विद्यमान जो भी कुछ वायरस गिरस जो होता है ना, वो सब एकदम निकल जाएगा।
शास्त्र की बात है, होमधूमश्च वृद्धार्कः होमधूमश्च आयुर्वृद्धि दिने दिने। ये हवन का जो धूम निकलता है, धुआं निकलता है, उसको हम अपना बॉडी को एक्सपोज करेंगे तो समझो उसका प्रभाव बाहर शरीर को भी कुछ मजबूत बनाता है और वैसे ही अपने मन को भी मजबूत बनाता है। स्वस्थता के लिए ये बहुत अच्छा औषध है, तो उसको भी अनुभव करेंगे। आप सबको आज स्वागत समर्पण करते हुए जय श्रीमन नारायण। यहाँ हमारे आचार्यगण भी विराज रहेंगे, वे अपने को कार्यक्रम के बारे में कुछ विवरण देते और अपने कान को भी कुछ, अ, प्रसाद देते रहेंगे। जय श्रीमन नारायण।
జై శ్రీమన్నారాయణ. యాగశాలలో రెండవ రోజు ఉదయపు కార్యక్రమాలని ప్రారంభం చేసుకున్న అన్ని యాగశాలలలోనూ ఇప్పటికే.